नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करेंगे कि 28 तारीख को Nifty 50 कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। आज जैसे कि मैंने सुबह आपको डिस्कॉर्ड चैनल पर बताया था कि मार्केट में Nifty 50 में गैप अप ओपनिंग हो सकती है और मार्केट ने हमें 15,900 के आसपास एक गैप अप दिया। ओपन होते ही दोस्तों मार्केट में एक बहुत जबरदस्त सेलिंग प्रेशर देखा गया और मार्केट छोटे-छोटे पुल बैक लेते हुए नीचे की तरफ अपने दिन का लो 12 बजे के आसपास मार्केट ने बना दिया, तकरीबन 15,832 लेवल के आसपास। इसके बाद फिर से मार्केट ने वापस एक कोशिश दिखाई ऊपर जाने की, लेकिन वो कोशिश पूरी सक्सेसफुल नहीं रही और मार्केट वापस जहां से 15,832 से ऊपर उठी थी उसी लेवल पर आकर क्लोज कर गई। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे, मार्केट ने अपने लिए ये एक बहुत ही जबरदस्त कंसोलिडेशन जोन बनाई है और इसी जोन के अंदर अगर आप देखेंगे 80% ऑफ the time market ने आज कामकाज किया। तो ये बहुत ही बड़ी कंसोलिडेशन जोन थी जो सिर्फ और सिर्फ 70 पॉइंट्स की थी। इस 70 पॉइंट की जोन में मार्केट ने अपना एटलीस्ट 5 घंटे यहां पर मार्केट ने बिताए। अब कल क्या कर सकते हैं आप? कल अब आपको ये चीज देखनी है कि मार्केट में अगर ये लेवल 15,800, 15,800 इसके नीचे अगर मार्केट निकलती है तो डेफिनेटली पहली आपकी यहां पर पुट बनाने की पोजीशंस बनेंगी। टारगेट्स आपके नीचे की तरफ 15,725 और दूसरा टारगेट 15,700 यहां तक रह सकता है Nifty 50 के अंदर, अगर 15,800 के नीचे मार्केट जाती है तो। और चांसेस हैं कल मार्केट के फ्लैट ओपनिंग के कि मार्केट कल फ्लैट ओपन हो। इसमें फ्लैट ओपनिंग का मतलब कि प्लस माइनस 50 पॉइंट्स, इससे ज्यादा मूवमेंट मुझे लग नहीं रही। तो 15,800 के नीचे अगर मार्केट जाती है डेफिनेटली पुट की पोजीशन बनाए। टारगेट 15,725 और 15,700। और कॉल की पोजीशन में आपने सिर्फ एक कंडीशन में बैठना है, अगर मार्केट आपको ये लेवल 15,875 इस लेवल के ऊपर अगर जाती हुई नजर आती है तो कॉल की पोजीशन बना सकते हैं, अदरवाइज कॉल को अवॉइड ही करिएगा कल। टारगेट्स आपके ऊपर की तरफ 15,925 और 15,950 तक के रह सकते हैं अगर 15,875 के ऊपर कॉल आपको मिलती है तो। दोनों ही केसेस में जो स्टॉप लॉस रहेगा वो आपका 10 से 12 पॉइंट का रहेगा। तो दोस्तों उम्मीद है मुझे आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो डेफिनेटली लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ do subscribe, और अगर आप चाहते हैं कि आप लाइव चैट में पार्टिसिपेट कर सकें तो ज्वाइन के बटन पर क्लिक करें, टू डबल नाइन की पेमेंट करें एंड आप लाइव स्ट्रीम में चैट्स पे अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.